कॉंग्रेस पार्टी की उम्मीद्वार मदन मेगवाल जाहब का नमांकन पत्र दाखिल हुआ आप सब उन्स सभा में आज शामिल हुए मुझे खुशीज बात की है लेकिन मुझे खुशीज बात की भी है कि आज मंच पे जो सुद्वुक बैठे हैं हमारे उम्मीद्वार का नमांकन भराने के लिए मुखमंत्री जी मैं सभी मंत्री गन यहां बैठे हैं गोविन देगव जी भैनीवाल साहब मंगदरााम जी डूडी जी कल्ला साहब पूरी कॉंग्रेस पाट्य आज जहां इनका नमांक बताण ब्रानी के लिए है महं। लेकिन मुझे जानकारी मिला है कि हमारे जो अ Πेस बात्य आशि रख्रची में इस विरतमार में सांसर्द हैं मंत्री हैं उनका नामंकन बराने के लिए हमारी पूर मुख मंत्री जी आज नहीं आ सकी ये भारती हंता पार्टी में सत्ता में रहने के बावजूर जो दो फाड हैं जो आपसी मनमुटाव है उसका नुक्सान राजिस्थान के लोगों ने पांच साथ तक और यही कारण है कि राजिस्थान के साथ करोड़ लोग हमेशा अपेक्षित रहें ये चुनाव निरनाया चुनाव है ये चुनाव देश के सामने जो गंभीर चुनोतिया है उसका सामना कैसे करना है उस बात का चुनाव है कॉंग्रेस पार्टी में राहूल गांदी जी न हम समने मिलकर जो निरने लिया है जो मिर्वार आपको दिया है आपके भरोसे पर दिया है मेरा आप से कर्वद निवेदने साथियों जिस प्रकार पूरे परदेश और इस जिले के आसपास की सभी लोगों ने कॉंग्रेस पार्टी को आशिरवाद दिया हमारी सरकार बनी त स्वाथ शेत के प्रत्यक विक्ति के सांचत बनकर दिल्ली में जाकर काम करेंगे